प्रिय युवा साथियों, जय हिंद। मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप योजना के अंतर्गत चुने गए मुख्यमंत्री जनसेवा मित्रों को आगामी दिनों में अपना कार्य प्रारंभ करना है। क्या कार्य होगा, कार्य की प्रक्रिया क्या होगी, इसके संबंध में आपको विस्तार से प्रशिक्षण प्रशासन की तरफ से दिया ही जाएगा। लेकिन करियर एडवाइस चैनल ने भी यह निश्चय किया है कि कुछ वीडियोस ऐसे बनाए जाएँ जिनके माध्यम से आपको इंटर्नशिप सफलतापूर्वक संपन्न करने में सहयोग मिले। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए। बहुत धन्यवाद। तो कुछ वीडियोस की श्रृंखला आपको मिलेगी, उन वीडियोस को आप देख लीजिए। अगर आप उन्हें प्रशिक्षण सत्र प्रारंभ करने के पहले देख लेंगे तो प्रशिक्षण में आपको सीखने में और ज़्यादा सुविधा होगी। इस वीडियो में हम आपको यह बताने जा रहे हैं कि विभिन्न पक्षकारों से जब आप बातचीत करेंगे तो बातचीत करते समय आपको किस बात की सावधानी रखनी है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस इंटर्नशिप के दौरान आपको कई पक्षों से बात करने का अवसर मिलेगा, जैसे जनसामान्य, जनता से आप बात करेंगे, जनप्रतिनिधिगण जैसे पंच, सरपंच आदि, साथ ही साथ प्रशासनिक अधिकारी, नायब तहसीलदार हो सकते हैं, तहसीलदार साहब हो सकते हैं और भी पटवारी जी हो सकते हैं। विभिन्न प्रकार के प्रशासनिक अधिकारी आपके संपर्क में आएंगे। आपको इनसे बात करते समय एटिकेट और मैनर्स का विशेष करके ध्यान रखना है। सम्मानपूर्वक आपको अभिवादन करना है, नमस्कार करना है और सम्मान सूचक शब्दों में आपको अपने संवाद को, अपनी चर्चा को आगे बढ़ाना है। जैसे उदाहरण के तौर पर यदि आप किसी ग्राम में या शहरी क्षेत्र में आप जाते हैं और घरों में मुलाकात करने के लिए जाते हैं योजनाओं की स्थिति को लेकर, और यदि वहाँ पर महिलाओं से आपकी बातचीत होती है तो सदैव ध्यान रखिए कि महिलाओं से एकांत में चर्चा मत कीजिए, महिलाओं से समूह में बात करने का आप प्रयास कीजिए। और यदि मान लीजिए कि किसी परिवार में कोई महिला अकेली ही रहती है और उनसे चर्चा करना ज़रूरी है तो आप शासकीय अमले में से किसी महिला कर्मी को अपने साथ रखिए, जैसे आंगनवाड़ी कार्यकर्ता आदि, और उनके साथ जाकर ही महिला नागरिक से आप संपर्क कीजिए और उनसे बातचीत करते समय उनकी उम्र के लिहाज से आप उनको संबोधन दीजिए। जैसे काफ़ी उम्र वाली स्त्रियां हैं तो आप उन्हें माता जी, अम्मा जी कह सकती हैं, चाची जी, दीदी, मौसी जी। आप देख लीजिए उनकी शादीशुदा है या नहीं, उस हिसाब से भी आप संबोधन रखिए। अगर मान लीजिए शादीशुदा हैं, बड़ी उम्र की हैं, तो आप माता जी, चाची जी, मामी जी, मौसी जी ये कह सकते हैं।
और यदि शादीशुदा नहीं है, बड़ी उम्र की हैं तो आप उन्हें दीदी कहकर संबोधित करिए, बहना जी, बहन जी जी जी, दीदी आदि कहकर आप उन्हें संबोधित कीजिए, सम्मान से बात कीजिए, उन्हें सहजता लगे इस तरह से बात कीजिए, थोड़ा दूरी बनाकर उनसे आप चर्चा कीजिए। किसी भी प्रकार से स्पर्श करने का, हाथ लगाने का, इस तरह का कोई भी प्रयास आप कृपया मत कीजिए। कोई कागजों का आदान प्रदान भी कर रहे हैं तो आप इस बात को ध्यान रखिए कि आपके हाथ से उनके हाथ को स्पर्श ना हो। इस तरह से महिलाओं की डिग्निटी, महिलाओं के सम्मान का ध्यान रखते हुए आप उनसे चर्चा करेंगे। एक बात यह ध्यान रखिए कि अपमानजनक शब्दों का प्रयोग न करें, किसी भी प्रकार की क्रोध वाली शैली का उपयोग न करें, डांट डपट में बोलने का आप प्रयास न करें, तू तुकारे से अपनी बात आप न कहें, साथ ही साथ कोई जाति सूचक शब्दों का उपयोग न करें और न ही किसी प्रकार के गाली गलौज वाले शब्दों का आप उपयोग करें। किसी भी प्रकार का लालच न दें, किसी प्रकार की धमकी न दें, किसी भी प्रकार का कोई प्रलोभन न दें। सदैव ध्यान रखिए कि आप प्रशासन के एक प्रतिनिधि के तौर पर जनता से संपर्क कर रहे हैं या अन्य अधिकारियों कर्मचारियों से आप संपर्क कर रहे हैं तो आप श्रेष्ठतम तरीके से अपने व्यवहार को वहां पर प्रकट कीजिए। यानी जब आप मिलकर जाएं तो जिस परिवार से आपकी भेंट हुई वह परिवार आपके अच्छे व्यवहार की वजह से आपको याद रखे, न कि आपकी कहीं शिकायत करें। तो बस आज के वीडियो में हम इतनी ही बात आपको बताना चाहते हैं। श्रृंखला जारी रहेगी। मुझे यह बात कहने का अवसर मिला, इसके लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।